Hello friends, welcome to my YouTube channel English with Maya. And कैसे हैं सभी लोग? आई होप अच्छे होंगे फ्रेंड। तो फ्रेंड हमारी सीरीज चल रही है English literature में, जिसमें हम लोग मिक्स्ड क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो कि एग्जाम के अकॉर्डिंग है, TGT PGT। ओके, तो चलिए फ्रेंड्स क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। ओके, चलिए देख लेते हैं आज का पहला question. The phrase religious of the blood is associated with, जो रिलीजियस ऑफ द ब्लड एक फ्रेज है, ये किससे संबंधित है? डी एच लॉरेंस राइटर से, या फिर यू एम फॉस्टर से, या फिर एच जी वेल्स से, या फिर वर्जीनिया वोल्फ से। Okay, so right option friends बन जाता है इसका ए, डी एच लॉरेंस से ये रिलेटेड है, एसोसिएटेड है। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। देखिए, The lines what a piece of work is man, how noble is reason, how infinite in faculty are from the play. ये किस प्ले से ये लाइनें ली गई हैं? What a piece of work is man, Hamlet से, मैकबेथ से, ओथेलो से या फिर किंग लियर से। तो फ्रेंड ये लाइनें ली गई हैं किससे? मैकबेथ से। किससे ली गई हैं? मैकबेथ से ये लाइनें ली गई हैं, what a piece of work is man. Okay, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइंस हैं, इनको आप जरूर याद रखें क्योंकि एग्जाम में आ चुकी हैं और आ भी सकती हैं। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। देखिए, Auden's the sea and the mirror is, Auden's का जो वर्क है the sea and the mirror is a response to, ये किस पे रिस्पॉन्स मतलब कि रिस्पॉन्स करता है? येट्स के, या फिर फ्राउड, या फिर मिल्टन, या फिर Shakespeare. So right option friends बन जाएगा बी, सिगमंड फ्राउड। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। देखिए, the Puritan attack on Elizabeth took place in the year, जो प्यूरिटन ने अटैक किया था एलिजाबेथ के स्थान पर, प्लेस पर, तो वो किस ईयर में? 1558 में, या फिर 1569 में, 1579 में, या फिर 1590 में। Okay, so right option friends बन जाएगा इसका ए, 4 का 1579 में। कब? 1579 में प्यूरिटन ने एलिजाबेथन प्लेस पर क्या किया था? आए थे या फिर अटैक किया था। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन।
Ernest Hemingway was greatly influenced by Ezra Pound and जो अर्नेस्ट हेमिंगवे थे वो ग्रेटली मतलब कि इन्फ्लुएंस्ड थे किससे? By Ezra Pound, Ezra Pound और किसके द्वारा थे? दो राइटर थे एजरा पाउंड और हेनरी जेम्स थे कि टी एस इलियट थे, गर्ट्रूड एस्टन थे या फिर थॉमस जेम्स फेरेल थे। सो राइट ऑप्शन फ्रेंड्स बन जाता है फाइव का B, T S Eliot. Ezra Pound and T S Eliot से वो क्या थे? बहुत ज़्यादा ही इन्फ्लुएंस थे। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। The theatre the Globe was built in the year. The theatre the Globe was built in the year. जो द थिएटर था मतलब कि द ग्लोब था, ये कब बना था? 1590 में, 1594 में, 1598 में या फिर 1600 में। ओके, या फिर 1600 में। सो राइट ऑप्शन फ्रेंड्स बन जाता है, ए, सिक्स का बी। 1594 में जो द ग्लोब था वो क्या था? बना था। ओके, तो ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। सा-, वैसे तो सारे ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं, लेकिन जो एग्जाम में आया है उसकी बात कर रहे हैं। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। देखिए, who is renowned as a poet in exile from himself. Okay, तो कौन से थे? हाँ, गिव पटेल थे, नसीम इजकल थे या फिर A K Ramanujan, Dilip Kumar Roy. So right option friends बन जाता है C, A K Ramanujan. Okay, right option C बनेगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। देखिए, the Globe was set on fire in the year. जो द ग्लोब था उस पर आग लगी थी, तो वो आग किस ईयर में लगी थी? 1612 में, 1613 में, 1616 में या फिर 1620 में। Okay, so right option friends बन जाएगा इसका एट्टी, 1613 में। कब लगी थी आग? 1613 में आग लगी थी। ओके, तो इसका राइट ऑप्शन बन जाएगा बी। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। Who gave the romantic period the title of romantic period the title of the Renaissance of wonder in poetry. Poetry में जो टाइटल दिया गया था द रेनेसा ऑफ वंडर नाम का टाइटल रोमांटिक पीरियड में ये जो टाइटल का था द रेनेसा ऑफ वंडर, ये किसने दिया था पोएट्री में? विलियम वर्ड्सवर्थ ने, विलियम शेक्सपियर ने, थियोडर वॉट्स ने या फिर प्रोफेसर हरफोर्ड ने। Okay, so right option friends बन जाता है ए, विलियम वर्ड्सवर्थ ने दिया था। किसने दिया था? विलियम वर्ड्सवर्थ ने दिया था the Renaissance of wonder. Okay, A option आपका करेक्ट बन जाएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को।
देखिए, the hundred years war began in the year, जो द हंड्रेड ईयर्स वॉर्स था वो कब, अ, मतलब कि उसकी जो शुरुआत थी वो कब थी? 1348 में, 1327 में, या फिर 1338 में, या फिर 1356 में। Okay, so right option friends बन जाता है डी, 1356 में, अ, द हंड्रेड ईयर्स वार की जो शुरुआत हुई थी। ओके, तो आपका राइट ऑप्शन बन जाएगा डी। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। देखिए, Riders to the Sea is a play written by, Riders to the Sea is a written by, ये जो प्ले है the Riders of the to the Sea, ये प्ले किसका, किसके द्वारा लिखा गया है? जे एम सैंग द्वारा, हार्ले ग्रैनविल ब्रैडकर द्वारा, जॉन गल्सवर्दी द्वारा, टी डब्ल्यू रॉबर्टसन द्वारा। सो फ्रेंड्स राइट ऑप्शन बन जाएगा इसका ए, जे एम सैंग द्वारा लिखा गया था। किसके द्वारा? जे एम सैंग द्वारा। Okay, so right option A बन जाएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। Harold Pinter was awarded the Nobel Prize for literature in, जो हारोल्ड पिंटर थे उनको नोबेल प्राइज मिला था लिटरेचर में। ओके, कब मिला था? 2000 में, या फिर 2002 में, 2003 में, 2005 में। Okay, so right option friends बन जाता है ए, 2000 में उनको हारोल्ड पिंटर को नोबेल प्राइज लिटरेचर में दिया गया था। ओके, सो राइट ऑप्शन बन जाएगा ए। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। Who is known as the pleasant peasant poet? The peasant poet के नाम से कौन जाने जाते हैं? John Clare, Robert Burns, Robert Southey या फिर sir Walter Scott. So right option friends बन जाएगा इसका 3 का डी, सर वॉल्टर स्कॉट। क्या है? Sir Walter Scott the peasant poet नाम से ये जाने जाते हैं। कौन? Sir Walter Scott. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके सब। ओके, तो आप इनको बिल्कुल रट लीजिए। चलिए देख लेते हैं। Dryden used blank verse giving up the heroic couplet in, मतलब Dryden used blank verse giving up heroic couplet in, Dryden ने ब्लैंक वर्स को यूज किया था हीरोइक कॉपलेट में कौन से प्ले में? Wild gallant, all for love. Okay, एक मिनट देखिए इसके और ऑप्शन नहीं है, चलिए इसको छोड़ देते हैं हम लोग, नेक्स्ट करते हैं।
Tennyson's The Princess deals with the theme of. Tennyson's The Princess deals with the theme of. Tennyson की जो द प्रिंसेस था डील्स विद द, इसकी जो थीम थी वो किससे डील्स की गई थी? द इलिटरेट वुमन है या फिर द एरिस्टोक्रेटिक वुमन है या फिर द न्यू वुमन है या फिर नन ऑफ दिस। कैसी थीम थी इसकी? तो फ्रेंड इसकी जो थीम थी वो थी आपकी द न्यू वुमन। क्या थी? The new woman. ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। Who is called the father of English classical comedy? The English classical comedy के फादर किसे कहा जाता है? थॉमस मिडल्टन को, बेन जॉनसन को, विलियम शेक्सपियर को या फिर थॉमस हेवुड को। Okay, so right option friends बन जाएगा सिक्स का बी, बेन जॉनसन को कहा जाता है क्या? The father of English classical comedy. क्या कहा जाता है? The father of English classical comedy के नाम से। सो राइट ऑप्शन फ्रेंड्स बन जाएगा बी। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। देखिए, who translated the entire Mahabharata into English? मतलब कि महाभारत, पूरी महाभारत को किसने इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था? विक्रम सेठ ने, सूर्य, सूर्य नारायण ने, या फिर आर के नारायण ने, या फिर पी पप्पी लाल ने। Okay, so right option friends बन जाता है सेवन का बी, सूर्य नारायण ने। किसने किया था? सूर्य नारायण ने। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप अच्छे से याद कर लेंगे। चलिए देख लेते हैं next one, the mystery play dealt with. Mystery play dealt with, mystery play कैसी थीम होती है? Biblical theme, medieval theme, moral theme, philosophical themes. Okay, तो जो मिस्ट्री थीम्स होती है, मतलब कि मिस्ट्री प्लेस की जो थीम्स होती है वो कैसी थीम्स होती है? मेडिवल थीम्स। कैसी? Medieval themes. So right option friends बन जाता है बी। चलिए देख लेते हैं next one, Lord Byron was a great interpreter of. जो लॉर्ड बायरन है वो ग्रेट इंटरप्रेटर थे किसके? रिवोल्यूशनरी आइडियलिज्म के, रिवोल्यूशनरी आइकोनोक्लाज्म के, political revolution. So right option friends बन जाता है नाइन का C, political revolution. Okay, C. चलिए देख लेते हैं next one, waiting for Godot. Waiting for Godot 1955 was originally written in, मतलब कि 1955 में वेटिंग फॉर गॉडेट नाम का वर्क लिखा गया किसके द्वारा, मतलब किसके द्वारा लिखा गया और मतलब कि कहाँ लिखा गया है, ये इसमें पूछा गया है कहाँ लिखा गया है। जर्मन में, फ्रेंच में, इंग्लिश में या फिर रशियन में, किस में लिखा गया है? तो फ्रेंड्स राइट ऑप्शन बन जाएगा इसका सी, इंग्लिश में लिखा गया है। किस में लिखा गया है? इंग्लिश में लिखा गया है। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को।
देखिए, who is the author of Treasure Island? Who is the author of Treasure Island? Treasure Island के ऑथर कौन है, राइटर कौन है? आर एल स्टीवेंसन या फिर चार्ल्स किंग्सले, एंथोनी ट्रोलोप या फिर Benjamin Disraeli. Okay, so right option friends बन जाएगा इसका वन का ए, आर एल स्टीवेंसन थे। कौन थे? आर एल स्टीवेंसन थे ट्रेजर आइसलैंड के। ओके, तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं next one. Which of the following novels is not written by Arnold Bennett? Arnold Bennett द्वारा जो वर्क नहीं लिखा गया है कौन सा फॉलो करता है? Clayhanger, born born in exile, the old wife's tale या फिर Resiman steps. So right option friends बन जाएगा डी, रेसिमैन स्टेप्स इनके द्वारा नहीं लिखा गया है। बाकी ये तीनों ही प्ले इनके द्वारा लिखे गए हैं। किसके? अर्नोल्ड बेनेट के द्वारा। चलिए देख लेते हैं next one. Would you call Aldous Huxley brave new world? मतलब कि ए, क्या कहा जाता है आल्डस हक्सले का brave new world? A novel of adventure कहा जाता है, प्रोफेटिक नोवेल कहा जाता है, या फिर पिकारेस्क नॉवेल कहा जाता है, या फिर साइंटिफिक नॉवेल कहा जाता है। Okay, so right option friends बन जाएगा थ्री का A, a novel of adventure कहा जाता है। क्या कहा जाता है friend? A novel of adventure. So right option A बन जाएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। देखिए, E M Forster a passage to India deals with, जो ई एम फॉस्टर के पैसेज टू इंडिया है वो किससे डील्स करती है? एंशियंट English इंडियन कल्चर या फिर arrival of the Britishers in India, relationship between the Britishers and Indians, discovery of the sea route in India. So right option friends बन जाएगा फोर का B, arrival of Britishers in India. Okay, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। Who restored Roman Catholicism in England? England में रोमन कैथोलिज्म किसने रिस्टोर्ड किया है? क्वीन मैरी ने, एडवर्ड सिक्स ने, क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट ने या फिर हेनरी एट्थ ने। Okay, so right option friends बन जाता है फाइव का सी, क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट ने। किसने? क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट ने रिस्टोर्ड किया है रोमन कैथोलिज्म को इंग्लैंड में। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को।
Shakespearean sonnet is divided into, Shakespearean sonnet को डिवाइड किया गया था किसमें किसमें? एन ऑक्टेव एंड सेस्टेट में, या फिर an octave quartet and couplet में, या फिर टू क्वार्टेन एंड सेस्टेट में, या फिर थ्री क्वार्टेन एंड ए कॉपलेट में। सो राइट ऑप्शन फ्रेंड्स बन जाता है सिक्स का B, an octave quartet and couplet में। ओके, ये, ये आपका राइट ऑप्शन बन जाएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। देखिए, waiting for Godot 1953 is famous play by, ये किसके द्वारा लिखा गया है? सैमुअल बेर, हाँ, बेर्कले बेकेट द्वारा, नेल कॉवर्ट द्वारा, हारोल्ड पिंटर द्वारा या फिर जॉन आर्डन द्वारा। तो फ्रेंड्स ये लिखा गया है किसके द्वारा? ये लिखा गया है जॉन आर्डन द्वारा। किसके द्वारा? जॉन आर्डन द्वारा। Okay, so right option friends बन जाएगा डी। चलिए देख लेते हैं next one. John Gower wrote his first poem Speculum Medite हाँ Meditantis in Old English, French, Latin या फिर ग्रीक। फर्स्ट पोएम जो स्पेकुलम मेडिटेंस थी वो किस भाषा में लिखी गई? ओल्ड इंग्लिश, फ्रेंच, लैटिन या फिर ग्रीक में। सो, क्योंकि किसकी पोएम थी? जॉन गोवर की, गोवर की पोएम थी। सो राइट ऑप्शन फ्रेंड्स बन जाता है एट का ए, ओल्ड इंग्लिश में लिखी गई। किसमें? ओल्ड इंग्लिश में। चलिए देख लेते हैं next one. What is meant by the churchyard school of poets? The churchyard school of poets का मतलब क्या है? The poetry about the church, the religious note in poetry, the poetry characterized by melancholy and suffering, none of these. So right option friends बन जाता है B, the religious note in poetry. Poetry में क्या लिखा है? एक रिलीजियस नोट लिखा गया है। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। कि आज के लास्ट क्वेश्चंस हैं। Dactyl meter is also known as, dactyl meter also मतलब कि और भी किस नाम से जाना जाता है? एसेंडिंग मीटर, डेक्टाइल, हाँ, डैक्टिलिक मीटर, आयम्बिक हेप्टामीटर या फिर falling meter. Okay, so right option friends बन जाता है बी, डैक्टिलिक डायमीटर। क्या बोला जाता है? डैक्टिलिक डायमीटर। तो राइट ऑप्शन बन जाएगा बी। तो ये थी फ्रेंड आपके टॉप थर्टी क्वेश्चंस की क्लास English literature की, जिसमें हम लोग मिक्स्ड क्वेश्चंस को पढ़े हैं। तो कैसी लगी क्लास फ्रेंड्स? आप अपना फीडबैक जरूर दिया करें, कमेंट्स बॉक्स में ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश किया करें फीडबैक देने की। ओके, तो चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग क्लास को ओवर करेंगे। तो ओवर करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। Thank you so much.